Hello everyone, I hope you all are good. So today in this video we are going to discuss most confusing words part number 1. इस पार्ट के अंदर हम 1 से लेकर 50 तक मोस्ट confusing words डिस्कस करेंगे। इन वर्ड्स के अंदर हर इंसान कभी ना कभी कंफ्यूज हुआ होगा पक्का, और ये सारे वर्ड्स आपके हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं, वेदर स्कूल एग्जाम्स और any government competitive exams. So start करते हैं without any delay. So first word we have accept. Accept का मतलब क्या होता है यहाँ पे? एक्सेप्ट का मतलब होता है स्वीकार करना, टू रिसीव अ थिंग, यानी कोई इंसान आपको कोई चीज़ देता है तो आप उसे एक्सेप्ट कर लेते हैं, स्वीकार कर लेते हैं। लेकिन इसके जैसा मिलता जुलता एक और वर्ड होता है that means accept, उसे हम पढ़ते हैं एक्सेप्ट। एक्सेप्ट का मतलब होता है के अलावा, यानी किसी चीज़ को छोड़कर, leaving apart of excluding. Except का मतलब हो गया के अलावा, लीविंग अपार्ट और एक्सक्लूडिंग। नेक्स्ट जो पेयर हमारे पास है that is second word expect. आपको यहाँ पे एक्स और पी का ही ध्यान रखना है। एक्सपेक्ट का मतलब होता है उम्मीद करना, to hope. Your parents are expecting something good from you, यानी एक्सपेक्ट का मतलब होता है होप करना, उम्मीद करना। आपके पेरेंट्स आपसे कुछ अच्छी उम्मीद करते हैं, एक्सपेक्ट। और इससे रिलेटेड वर्ड है सस्पेक्ट। सस्पेक्ट का मतलब क्या हो जाएगा? आशंका करना, टू अप्रीहेंड। अप्रीहेंड का मतलब होता है doubt, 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 to apprehend. So हमारे पास दो वर्ड हमने डिस्कस कर लिए, accept, accept. Second is expect, suspect. So third word we have adopt. Adopt का मतलब क्या हो जाएगा? अडोप्ट का मतलब हो जाएगा किसी भी चीज़, किसी भी इंसान को गोद लेना, लीगली एक्सेप्ट करना, टू एक्सेप्ट और to take another person's child legally, किसी और के चाइल्ड को लीगली अडोप्ट करना यानी गोद लेना, उसे उसके लिए हम वर्ड यूज़ करते हैं अडोप्ट। इससे सिमिलर वर्ड हमारे पास है अडेप्ट, ADEPT। Adept का मीनिंग होता है निपुण, प्रोफिशिएंट, यानी किसी भी चीज़ के अंदर जब आप परफेक्ट हो जाते हैं तो हम वर्ड यूज़ कर सकते हैं you are adept in that field, ADEPT। You have to focus on the spelling. इससे सिमिलर वर्ड एक और हमारे पास है that is adapt, ADAPT। इसका मतलब होता है किसी के माहौल के अकॉर्डिंग ढल जाना, टू चेंज अकॉर्डिंगली। जब आप किसी माहौल के अकॉर्डिंग ढल जाते हैं, because for example there is winter now, so in winter we are using woollen clothes. So आप वुलन क्लोथ्स यूज़ कर रहे हैं, आप उस माहौल के अकॉर्डिंग ढल गए हैं, चेंज अकॉर्डिंगली, अडेप्ट। तो ये हमारा थर्ड वर्ड था। नेक्स्ट वर्ड की तरफ हम बढ़ते हैं and next we have that is allude. Allude का मतलब क्या होता है? एल्यूड का मतलब होता है उल्लेख करना। एल्यूड मीन्स उल्लेख करना। रेफर टू यानी डिस्क्राइब करना, किसी चीज़ को रेफर करना, उसके लिए हम वर्ड यूज़ करते हैं एल्यूड।
इससे सिमिलर वर्ड हमारे पास है इल्यूड। इल्यूड के अंदर जो है आपका सिंगल एल आता है एंड ए की जगह पे ई आ रहा है। तो इल्यूड माने क्या होता है? टू एस्केप, बचना, किसी चीज़ से बचना। इल्यूड जो वर्ड यूज़ किया जाता है वो हम थीफ के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, थीफ यानी चोर के लिए यूज़ कर सकते हैं हम। ओके, सो फोर्थ वर्ड हमारे पास था एल्यूड एंड सिमिलर वर्ड था elude. Next we have alternate. Alternate का मीनिंग क्या हो जाएगा आपका? अल्टरनेट का मतलब होता है एक छोड़कर एक। ओके, आपने शायद ये वर्ड बहुत सुना होगा, अल्टरनेट डेज क्लास हो रही है आपकी, MWFTTS। So alternate का मीनिंग क्या होगा? एक छोड़कर एक, Monday, Wednesday and Friday. So इसे बोलते हैं अल्टरनेट। अल्टरनेटिव का मीनिंग क्या हो जाएगा आपका? विकल्प। जब आपके पास दो ऑप्शन अवेलेबल हो, अवेलेबल इंस्टीड, सब्सटीट्यूट भी बोलते हैं हम इसको। सब्सटीट्यूट का मतलब क्या होता है? ऑप्शंस का होना, तो इसे बोलते हैं हम अल्टरनेटिव। तो ये हमारे 5 वर्ड्स थे। चलिए बढ़ते हैं हम 6 वर्ड की तरफ। And six word we have oral, AURAL। Aural का मतलब क्या होता है? ओरल का मतलब होता है कान से संबंधित, AURAL, of year यानी रिलेटेड टू ईयर। और इसका सिमिलर वर्ड हमारे पास है ओरल, ORAL। ये आपने बहुत सुना होगा। ओरल मतलब मौखिक यानी वर्बल, ठीक है, not in writing, that is oral. Seventh word हमारे पास है एक्सेस। एक्सेस का मतलब क्या होता है? पहुंच, अप्रोच होना, किसी भी चीज़ तक पहुंच होना, उसके लिए आप वर्ड यूज़ करते हैं access. And EXCESS, excess माने क्या होता है? प्रचुरता। ये वर्ड था आपका एसेस और ये है आपका एक्सेस, प्रचुरता यानी मोर देन ड्यू, जितना रिक्वायर्ड है उससे ज़्यादा होना, उसके लिए हम वर्ड यूज़ करते हैं EXCESS, excess. Okay, सो ये हमारे पास जो है सेवन्थ वर्ड हो गया। बढ़ते हैं हम एट्थ वर्ड की तरफ, that is averse. Averse का मीनिंग होता है आपका नापसंद करना, to dislike, not liking something और समवन, उसके लिए हम वर्ड यूज़ करते हैं अवर्स। एंड इसका सिमिलर वर्ड है एडवर्स। ध्यान रखना है आपको कि इसके अंदर डी आ जाता है। एडवर्स का मतलब क्या हो जाएगा आपका? विपरीत, अनफेवरेबल, यानी ऐसी कोई कंडीशन जो आपके फेवर में ना हो, उसके लिए वर्ड यूज करते हैं आप adverse conditions, unfavourable. Okay, next word पे आते हैं हम, that is ninth word हमारे पास है एडवाइस। देखिए ये बहुत इंटरेस्टिंग वर्ड है। एडवाइस के अंदर अगर सी आ जाता है तो हमारा नाउन बन जाएगा और नाउन बन जाने से इसकी प्रॉपर्टीज चेंज हो जाएंगी। लेकिन अगर एडवाइस के अंदर एस आ जाता है, आपको दिख रहा होगा सी एंड एस, तो इसकी प्रॉपर्टी अलग हो जाएंगी। ओके, तो एडवाइस सी अगर आता है तो नाउन है और अगर एस आएगा तो वर्ब बन जाएगी। दोनों का मतलब क्या होता है? दोनों का मतलब सलाह होता है, लेकिन यहाँ पे आप देना वर्ड यूज़ करते हैं because ये आपका एक्शन वर्ड है, to offer an opinion and an opinion. So ये आपका एडवाइस हो जाएगा नाउन, एंड एडवाइस एस अगर आ जाता है तो आपकी वर्ब बन जाएगी। ऐसे ही आपका 10th word जो है हमारे पास, इसमें भी नाउन एंड वर्ब का ही डिफरेंस है। अगर अफेक्ट लिखा हुआ है AFFECT, तो उसका मतलब होता है वर्ब, that is असर करना, टू इन्फ्लुएंस, किसी को अफेक्ट करना। आपकी बातें किसी को अफेक्ट कर सकती हैं, इन्फ्लुएंस कर सकती हैं। और इफेक्ट क्या होता है? इफेक्ट होता है आपका परिणाम, किसी भी चीज़ का रिजल्ट, उसका इफेक्ट क्या हुआ, तो हम उसके लिए वर्ड यूज़ करेंगे, ये हमारा नाउन हो जाएगा।
चलिए 11th word की तरफ बढ़ते हैं हमारे पास। And 11th word we have apposite, या इसे आप अपोजिट बोल सकते हैं, APPOSITE, apposite, उपयुक्त, किसी भी चीज़ में प्रॉपर होना, यानी किसी चीज़ के लिए परफेक्ट होना, तो उसके लिए वर्ड यूज़ करते हैं अपोजिट, APPOSITE। इसी का सिमिलर वर्ड क्या हो जाएगा आपका? अपोजिट, OPPOSITE। ये आपने बहुत सुना होगा। इसके लिए हम वर्ड यूज़ कर सकते हैं एंटोनियम। ओके, सामने या विपरीत, इन फ्रंट ऑफ, कॉन्ट्रारी, यानी उसके अपोजिट क्या हो जाएगा। जैसे आपने वर्ड सुना है, सिंपल सा वर्ड ले सकते हैं हम यहाँ पे, डे का अपोजिट क्या होता है? नाइट हो जाएगा। ठीक है, तो ऐसे वर्ड को हम बोल सकते हैं अपोजिट, यानी उसका उल्टा क्या हो जाएगा। चलिए 12th word पे आते हैं हमारे पास। 12th word we have amend. Amend का मतलब क्या होता है? अमेंड का मतलब हो जाएगा आपका संशोधन करना, चेंज करना किसी चीज़ के अंदर, to improve. Okay, to improve. And अगर हम बात करें इमेंड की, तो ई से हम बोल सकते हैं इमेंड। इमेंड का मतलब क्या हो जाएगा आपका? अशुद्धियाँ निकालना, यानी किसी भी चीज़ में जो कमियां हैं, मिस्टेक्स हैं, उन्हें निकालना, उसके लिए आप वर्ड यूज़ करते हैं इमेंड। तो ये हमारा 12th word हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड we have 13 पे हमारे पास है अमोरल। अमोरल का मतलब क्या हो जाएगा आपका? निनैतिक। निनैतिक, हैविंग नो मोरल सेंस, ऐसा कोई एक्ट किया गया है जिसमें कोई भी मोरल सेंस नहीं है, ठीक है, या आप कह सकते हैं पागलपन कह सकते हैं, निनैतिक, हैविंग नो मोरल सेंस। और इमोरल क्या हो जाएगा आपका? अनैतिक। दोनों में कोई खास डिफरेंस नजर नहीं आएगा आपको। अनैतिक, not conforming to moral standards, society के जो स्टैंडर्ड्स होते हैं उसके अकॉर्डिंग अगर आप कुछ करते हैं तो उसके लिए हम वर्ड यूज़ कर सकते हैं इमोरल। हो सकता है आपकी सोसाइटी में वो चीज़ गलत हो, लेकिन किसी और कंट्री में वो सही हो सकती है, तो उसे बोलेंगे आप इमोरल। ओके, 14th word हमारे सामने है that is antics. Antics क्या होता है? हंसाने के लिए की गई कोई ऐसी हरकत जो अजीब सी हो सकती है। जैसे आप किसी अपने फ्रेंड को बोलते हैं बड़ा ही एंटिक पीस है यार तू तो, यानी वो इंसान कुछ ऐसी हरकतें करता रहता है जिससे आपको हंसी आ जाती है, तो उसके लिए वर्ड यूज़ कर सकते हैं आप एंटिक्स। अब नीचे वाले का प्रोनाउंसिएशन भी सिमिलर मिलेगा आपको, एंटिक्स। इसमें बस स्पेलिंग का डिफरेंस है। ऊपर की स्पेलिंग जो थी वो आपकी थी ANTICS and नीचे वाली जो स्पेलिंग है that is ANTIQUES। प्राचीन कलाओं की वस्तु, यानी ऐसी कोई चीज़ें, प्राचीन काल की वस्तु, एक्चुअली ऐसी चीज़ें तो बहुत पुरानी हैं, एंशिएंट पीसेज ऑफ आर्ट, उसके लिए आप वर्ड यूज़ करते हैं एंटीक्स। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारे पास है 15th पे, ये है आपका अप्रेज। अप्रेज का मतलब क्या होता है? अप्रेज का मतलब होता है मूल्यांकन करना, किसी भी चीज़ को जो है एसेस करना, उसकी क्वालिटी चेक करना, उसकी वैल्यू चेक करना, उसके लिए आप वर्ड यूज़ करते हैं अप्रेज, मूल्यांकन करना। एंड इससे सिमिलर वर्ड हमारे पास है that is apprise. Apprise का मतलब क्या हो जाएगा? सूचित करना, किसी को इन्फॉर्म करना, उसके लिए हम वर्ड यूज़ करते हैं अप्राइज। अप्राइज वर्ड जो है सोशल की बुक में बहुत यूज़ किया जाता है। Gandhi ji was apprised of the problems of Champaran farmers. So actual में यहाँ पे जो है गांधी जी को सूचित किया गया चंपारण के किसानों की प्रॉब्लम के बारे में। तो अप्राइज माने क्या होता है? सूचित करना।
चलिए नेक्स्ट वर्ड पे आते हैं। हमारे सामने नेक्स्ट वर्ड है that is allusion. Allusion माने क्या हो जाएगा आपका? संदर्भ में किसी के बारे में बात करना, यानी इनडायरेक्ट रेफरेंस देना, डायरेक्ट रेफरेंस नहीं देना, इनडायरेक्ट, अप्रत्यक्ष रूप से किसी के बारे में बात करना इनडायरेक्टली, या उसका रेफरेंस देना इनडायरेक्टली, तो उसके लिए वर्ड यूज़ करते हैं हम एल्यूजन। एल्यूजन, ओके। इल्यूजन का मतलब क्या होता है? इल्यूजन का मतलब हो जाएगा भ्रम, यानी डिसेप्शन। इल्यूजन माना जाएगा डिसेप्शन। सो नेक्स्ट वर्ड हमारे सामने है बिसाइड। बिसाइड का मतलब क्या होता है? ये काफ़ी कंफ्यूजिंग वर्ड है और इसमें बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं। बिसाइड का मतलब होता है के बगल में, by the side of. And इसी सिमिलर वर्ड है बिसाइड्स, यहाँ पे एक्स्ट्रा एस आ जाता है, इसका मतलब है के अलावा, अपार्ट फ्रॉम। के अलावा का मतलब क्या होता है? यानी किसी और चीज़ के अलावा, यहाँ पे जो है कोई एक्स्ट्रा चीज़ है अपार्ट फ्रॉम। बिसाइड का मतलब के बगल में, by the side of, by the side of यानी आपके साइड में कौन बैठा हुआ है। एंड बिसाइड्स का मीनिंग क्या हो जाएगा? अपार्ट फ्रॉम, के अलावा। नेक्स्ट वर्ड हमारे सामने है 18th पे, that is bridle. Bridle माने क्या होता है? लगाम, BRIDLE, लगाम। आपने सुना होगा जो हेड गियर होता है हॉर्सेस का, घोड़े की लगाम होती है, उसको हम बोलते हैं लगाम। एंड इससे जो सिमिलर वर्ड है that is bridal, BRIDAL। Bridal का मतलब क्या हो जाएगा? दूल्हा या दुल्हन से संबंधित, रिलेटेड टू ब्राइड और ब्राइड ग्रूम। ब्राइड ग्रूम माने दूल्हा एंड ब्राइड माने दुल्हन, उन दोनों संबंधित जो वर्ड होगा उसके लिए हम यूज़ करते हैं ब्राइडल। चलिए नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं, that is 19th word हमारे सामने है बेनिफिशियल। बेनिफिशियल माने क्या होता है? लाभदायक, यूजफुल। ये कॉमन सा वर्ड है, आप इसके बारे में जानते होंगे अच्छे से। पर इससे जो सिमिलर वर्ड है that is beneficiary. Beneficiary वो इंसान होता है जिसको फ़ायदा मिलता है, one who receives the benefit, लाभान्वित व्यक्ति, ऐसा इंसान जिसको फ़ायदा पहुंचता है उस इंसान को हम बोलते हैं बेनिफिशियरी। चलिए लास्ट वर्ड देखते हैं हम 20। हमारे सामने जो वर्ड है 20, इसके अंदर क्या आएगा आपका? इसके अंदर वर्ड है आपका बोर, BOAR। Bore हम बोलते हैं पिग को, सुअर को, ठीक है। आप pig is called boar. And इससे सिमिलर जो वर्ड हमारे सामने है that is BORE, bore. Bore माने क्या होता है? बर्दाश्त करना या पैदा करना, टू टॉलरेट और टू प्रोड्यूस, ठीक है। ये आपकी बियर की सेकंड फॉर्म है, BORE, bore, बर्दाश्त करना या पैदा करना। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट we have 21st पे है बोट, BOUGHT। Boat का मतलब क्या होता है? खरीदना, ये आप जानते हैं अच्छे से। ये आपकी वर्ब की सेकंड फॉर्म भी है और थर्ड फॉर्म भी है बाय की। लेकिन ब्रोट माने क्या होता है? लाना। इसमें सिर्फ आर आ जाएगा और ये आपका बन जाएगा ब्रोट यानी लाना। कैच हम बोलते हैं किसको? ये इंटरेस्टिंग वर्ड है हमारे सामने, कैच। कैच मतलब होता है किसी गतिशील चीज़ को पकड़ना। जैसे बॉल अगर मूव करती हुई आती है उसे आप पकड़ते हैं, उसे आप कैच बोलते हैं, उसे आप होल्ड तो नहीं बोलते हैं। मतलब हमारे पास तीन वर्ड होते हैं हमारे पास, एक होता है आपका होल्ड, एक होता है आपका कैच एक होता है आपका ग्रैब, GRAB। देखिए होल्ड माने क्या होता है? होल्ड का मतलब होता है किसी भी चीज़ को जो रुकी हुई है थाम लेना, उसे पकड़ लेना। कैच होता है मूविंग चीज़ को पकड़ना, जो मूव कर रही थी आपने उसे अचानक से रोक दिया और पकड़ लिया। एंड ग्रैब का मतलब होता है कसकर पकड़ना, किसी चीज़ को बहुत तेज़ से पकड़ लेना। तो ये तीन वर्ड होते हैं, तीनों ही कंफ्यूजिंग वर्ड हैं और तीनों कैच का अलग अलग जगह पे इस्तेमाल होता है, तीनों पकड़ने वाले वर्ड्स का अलग अलग जगह पे इस्तेमाल होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारे सामने है 23rd पे, that is childish. Childish का मीनिंग क्या होता है? बेवकूफ़ी भरा, फुलिश। फुलिश जो चीज़ें होती हैं उसके लिए हम वर्ड यूज़ करते हैं चाइल्डिश, बेवकूफ़ी भरा। लेकिन चाइल्ड लाइक अगर वर्ड यूज़ कर लिया आपने तो उसको हम बोलते हैं मासूम, इनोसेंट। इनोसेंट हम बोलते हैं चाइल्ड लाइक चीज़ को। ओके, 24th हमारे सामने है कंटिन्यूअल। कंटिन्यूअल माने क्या होता है? नियमित रूप से, हैपनिंग रिपीटेडली, यानी जो चीज़ बार बार होती रहती है उसके लिए हम वर्ड यूज़ करते हैं कंटिन्यूअल। एंड कंटिन्यूस माने क्या होता है? लगातार। अब दोनों में बहुत बारीक सा अंतर है। फॉर एग्जाम्पल, आप अगर लगातार पढ़े जा रहे हैं सुबह से लेकर शाम तक, लगातार पढ़े जा रहे हैं सुबह से लेकर शाम तक, तो आप वर्ड यूज़ करेंगे कॉन्टिन्यूस। लेकिन आप डेली नियम से सुबह 3 घंटे पढ़ते हैं, नेक्स्ट डे भी 3 घंटे पढ़ते हैं, तो उसके लिए आप वर्ड यूज़ करते हैं कंटिन्यूअल। उसके लिए क्या वर्ड यूज़ करेंगे आप? कंटिन्यूअल। ओके, तो ये हमारा 24th word था। 25th word की तरफ बढ़ते हैं हम। हमारे सामने 25th word है क्रेडिबल। क्रेडिबल का मतलब क्या हो जाएगा? विश्वसनीय, बिलीवेबल, यानी जिस पे आप ट्रस्ट कर सकें। विश्वसनीय, बिलीवेबल, जिस पे आप ट्रस्ट कर सकें। लेकिन क्रेडिटेबल क्या होता है? क्रेडिटेबल का मतलब होता है सम्माननीय, जिसकी आप तारीफ कर सकें, जिसकी आप इज्जत कर सकें, उसके लिए आप वर्ड यूज़ कर सकते हैं क्रेडिटेबल। यानी he is a person, he is a creditable person, यानी वो ट्रस्ट करने, वो इंसान रिस्पेक्ट के लायक है, उसकी हमें रिस्पेक्ट करनी चाहिए। Praiseworthy and honourable. Praiseworthy का मतलब होता है प्रशंसा करने योग्य और ऑनरेबल सम्माननीय। ठीक है, चलिए 26 वर्ड की तरफ बढ़ते हैं। 26 वर्ड हमारे सामने है सेंश्योर। सेंश्योर माने क्या होता है? निंदा करना, टू क्रिटिसाइज, किसी भी चीज़ की या किसी भी इंसान की निंदा करना, उसके लिए वर्ड यूज़ कर सकते हैं हम सेंश्योर। एंड सेंसर माने क्या होता है? सेंसर बोर्ड आपने सुना होगा, जो मूवीज़ को रिव्यू करता है रिलीज़ करने से पहले, वो यही वाला वर्ड है सेंसर। प्रतिबंधित करना, official licensing of films etcetera, यानी वो फिल्म्स को ऑफिशियल लाइसेंस देता है, कौन सी मूवी 18+ है, कौन सी मूवी 18 से डाउन के बच्चे देख सकते हैं। तो ये आपका सेंसर बोर्ड जो हमारा होता है वो उसे प्रतिबंधित करता है, censor. So next word we have 27 पे कैनन। कैनन का मतलब क्या होता है? नियम या फिर रूल्स को बोलते हैं हम कैनन, CANON। N अगर इसके अंदर डबल एन आ जाएगा तो ये बन जाएगा आपका तोप। कैनन माने क्या होता है? तोप। A powerful gun fixes to wheels. आपने देखा होगा एक बहुत बड़ी सी जो गन होती है वो हम व्हील्स पे लगा देते हैं, उसी को हम बोलते हैं तोप।
28 वर्ड हमारे सामने है कैनवास। कैनवास माने क्या होता है? मोटा कपड़ा। आप शूज़ पहनते हैं, कैनवास के शूज़ पहनते हैं और इस कपड़े से हम टेंट भी बनाते हैं, तो कैनवास एक मोटा कपड़े को बोलते हैं हम। लेकिन अगर इसके अंदर डबल एस आ जाए तो ये बन जाएगा आपका घूम घूम कर वोट मांगना। Visiting houses to get political support. जब नेता घरों घर जाके जो है वोट मांगते हैं उसके लिए आप वर्ड यूज़ करते हैं canvass, CANVASS। Next word हमारे सामने है 29 पे सिमेट्री। सिमेट्री का मतलब क्या हो जाएगा आपका? कब्रगाह, यानी ऐसा ऐसा प्लेस जहाँ पे लोगों को मरने के बाद दफनाया जाता है, कब्रगाह बोलते हैं हम इसको हिंदी में, सिमेट्री। एंड इससे सिमिलर वर्ड हमारे पास है, अगर इसमें आ जाता है आपका एस और डबल एम तो ये बन जाएगा सिमेट्री। आपने शायद ये चैप्टर पढ़ा होगा मैथमेटिक्स के अंदर, हार्मोनी, एक सा। यानी मान लीजिए मैंने क्या किया, मैंने जो है एक फिगर है मेरे पास, ये आपने इसको बीचों बीच डिवाइड कर दिया, तो इसके लिए हम बोलते हैं सिमेट्री लाइन हमारी ये, यानी इसको आपने बराबर हिस्सों में बांट दिया, ठीक है। और इसका यूज़ आप जो है इंग्लिश में हार्मोनी के लिए भी कर सकते हैं, यानी तालमेल जहाँ पे है, जहाँ पे शांति है, उसके लिए भी आप सिमेट्री का यूज़ कर सकते हैं। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। Next word we have casual. Casual का मतलब क्या होता है? कैजुअल का मतलब आपका होता है उदासीन, अनौपचारिक। देखिए आपने दो वर्ड, दो लेटर देखे होंगे अपने स्कूल टाइम पे, कैजुअल, ओके, इसको हम बोलते हैं आपका इनफॉर्मल लेटर, ठीक है, इनफॉर्मल लेटर। ओके, तो कैजुअल का मतलब क्या हो गया आपका? इनफॉर्मल सा, यानी जो फॉर्मल ना हो, not taking much interest. And causal का मतलब क्या होता है? आपका वर्ड होता है कॉज, CAUSE। Cause का मीनिंग क्या होता है आपका? वजह। तो कॉजल का मतलब क्या हो जाएगा आपका? वजह से संबंधित, कारक से संबंधित, रिलेटिंग टू कॉज, इसको हम बोलते हैं कॉजल। 30 वर्ड हमारे सामने था, कैजुअल एंड कॉजल। 31 देखिए आप, 31 हमारे सामने है क्लाइमेटिक। क्लाइमेटिक का मतलब क्या होता है? क्लाइमेटिक का मतलब होता है आपका उत्कर्ष से संबंधित, रिलेटिंग टू क्लाइमैक्स, यानी किसी मूवी का एंड का सीन चल रहा है उसको हम बोलते हैं क्लाइमैक्स। उससे जो रिलेटेड चीज़ें होती हैं, यानी किसी भी चीज़ के एंड से जो रिलेटेड चीज़ें होती हैं उसके लिए वर्ड यूज़ करते हैं हम क्लाइमेटिक। और एक और वर्ड मिलता जुलता हमारे पास है क्लाइमेटिक। इसमें क्या डिफरेंस है? यहाँ पे था ये क्लाइमैक्टिक, इसमें सी आ रहा था, उसके बाद दोबारा सी आ रहा है, लेकिन इसमें सिर्फ आ रहा है क्लाइमेटिक, इसमें सिंगल सी आएगा। जलवायु संबंधित, रिलेटिंग टू क्लाइमेट, इसको हम बोलते हैं आपका क्लाइमेटिक। ओके, 32nd word देखिए, 32nd word हमारे सामने है कोअर्स। कोअर्स माने क्या होता है आपका? भद्दा, मोटा या समतल नहीं, ऐसी कोई चीज़ जो रफ होती है, ठीक है, या तो बहुत अजीब सा दिख रहा हो, या फिर मोटा हो, या फिर जो रफ हो, मतलब सिमिलर ना हो या फ्लैट ना हो, उसके लिए वर्ड यूज़ करते हैं आप कोर्स, ठीक है, COARSE, coarse land, यानी ऐसी लैंड जो समतल ना हो, जो आपकी उबड़ खाबड़ सी हो।
नेक्स्ट इसी के अंदर जो सिमिलर वर्ड है वो है हमारे पास कोर्स, COURSE। Course क्या होता है आपका? Line of action. जैसे आप जो है कोई स्टडी करते हैं तो उसका पूरा कोर्स होता है, पहले आप ये करेंगे, फिर ये पढ़ेंगे, फिर ये पढ़ेंगे, तो उसके लिए हम वर्ड यूज़ कर सकते हैं कोर्स, यानी लाइन ऑफ एक्शन। किसी भी सीरीज़ के अंदर कोई चीज़ करना, उसको हम बोलते हैं कोर्स। चलिए नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं हम। And next we have confident. Confident का मतलब क्या हो जाएगा आपका? कॉन्फिडेंट का मतलब हो जाएगा वो चीज़ राजदार, यानी ऐसी कोई चीज़ जो किसी को पता ना हो, a person who is entrusted with secrets, ऐसी कोई चीज़ जो किसी एक इंसान को पता हो। कॉन्फिडेंट जो हम वर्ड यूज़ करते हैं किसके लिए? यानी ऐसे इंसान के लिए जो हमारा राजदार होता है, उसके लिए वर्ड यूज़ कर सकते हैं हम कॉन्फिडेंट। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं हम। इसी का जो सेकंड वर्ड हमारे सामने है CONFIDENT। दोनों में बहुत माइन्यूट सा डिफरेंस है, पहले वाले में ए आएगा, दूसरे वाले में ई आएगा। ए वाला जो है वो है आपका राजदार, ऐसा इंसान जिसको कोई राज पता हो। और ई वाले में क्या होगा, वहाँ पे क्या है आपका आत्मविश्वास के साथ, sure and certain, sure and certain, ऐसी कोई चीज़ जिसके लिए आप बिल्कुल श्योर हैं, उसके लिए आप वर्ड यूज़ कर सकते हैं कॉन्फिडेंट। ये मोस्टली बच्चों को नहीं पता था इसके बारे में बिल्कुल भी। ए आएगा तो राजदार है और ई आएगा तो आत्मविश्वास के साथ, श्योर एंड सर्टेन। चलिए आगे बढ़ते हैं। एंड नेक्स्ट we have 34th पे कंटेजियस। कंटेजियस का मतलब क्या होता है? ऐसी बीमारी जो छूने से फैल जाए, a disease that spreads by contact, ऐसी बीमारी जो छूने से फैल जाती है। ओके, एंड कंटीजियस क्या होता है? कंटीजियस माने होता है सीमांत, यानी बेसिकली जिसकी बाउंड्री जो है दूसरी बाउंड्री से मिलती है उसे हम बोलते हैं कंटीजियस। कंटीजियस मतलब क्या हो गया? सीमांत, जिसकी सीमाएं दूसरी सीमा से मिलती हैं, नियर, ठीक है, बाउंड्री का मैच होना। और इसी सिमिलर वर्ड हमारे पास है इन्फेक्शियस। इन्फेक्शियस का मतलब क्या होता है? ऐसी बीमारी जो हवा पानी से फैल जाए easily, disease that spread by air और वाटर। कोरोना वायरस के लिए भी कुछ लोग बोलते हैं कि ये भी क्या है आपकी इन्फेक्शियस डिजीज़ है, यानी हवा पानी से भी फैल सकती है ये। नेक्स्ट पे आते हैं, 35 वर्ड हमारे पास है कॉप्स, CORPS, सेना की टुकड़ी, टुकड़ी in the sense division of army, army का कोई ऐसा दल, उसको आप बोल सकते हैं कॉप्स, CORPS। और अगर हम इसी के प्रोनाउंसिएशन वाला सेकंड वर्ड देखें तो उसको भी आप ऐसे प्रोनाउंस करेंगे कॉप्स, ठीक है। कॉप्स का मतलब क्या हो गया आपका? इंसान का मृत शरीर, a dead body of human being. And अगर हम बात करें करकास की, करकास का मतलब क्या हो जाएगा आपका? बहुत बड़े जानवर का मृत शरीर, the dead body of a large animal. ये 35th word था हमारे सामने। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम 36 पे आते हैं। 36 हमारे सामने है कॉन्शियस। कॉन्शियस का मतलब क्या होता है? अवगत। अवगत मतलब किसी को किसी के बारे में बताना, टू नो।
एंड कंसेंशियस क्या होता है? कंसाइंशियस का मतलब क्या होता है? जमीर वाला इंसान, with a sense of duty, जो इंसान अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी, अपनी ड्यूटी को समझता है, उसके लिए हम वर्ड यूज़ कर सकते हैं कंसेंशियस। 36 पे। 37 वर्ड देखिए, 37 हमारे सामने है कंप्लेन। कंप्लेन क्या है हमारी? कंप्लेन हमारी वर्ब होती है, शिकायत करना। To say that something is wrong और सेटिस्फैक्ट्री, यानी ये कहना कि कोई चीज़ गलत है या ये संतोषजनक है, तो कंप्लेन उसे बोलते हैं हम। अगर हम बात करें कंप्लेंट की, कंप्लेंट क्या हो जाएगा आपका? नाउन हो जाएगा, और इसका मतलब क्या होता है? शिकायत, a report of a problem, उसके लिए वर्ड यूज कर सकते हैं आप कंप्लेंट। चलिए आगे बढ़ते हैं हम एंड 38 पे हम बढ़ते हैं, 38 की तरफ। 38 जो वर्ड हमारे सामने है उसका मतलब क्या है? कंप्लेसेंट बोलेंगे हम इसको, एंड इसका मीनिंग क्या हो जाएगा आपका? आत्मसंतुष्ट। ऐसा इंसान जो अपनी लाइफ से बहुत सेटिस्फाइड है, उसके लिए वर्ड यूज़ कर सकते हैं हम कंप्लेसेंट, आत्मसंतुष्ट। एंड इसका सिमिलर वर्ड हमारे पास क्या हो जाएगा? कंप्लेसेंट। कंप्लेसेंट का मतलब क्या हो जाएगा? आज्ञाकारी। स्पेलिंग का खासा ध्यान रखना है आपको। इसकी स्पेलिंग है आपकी COMPLACENT, आत्मसंतुष्ट। एंड कंप्लेसेंट यानी आज्ञाकारी, ओबीडियंट और कंप्लाइंट। इसका मतलब क्या हो जाएगा? इसकी स्पेलिंग क्या हो जाएगी आपकी? COMPLAISANT। चलिए 39 वर्ड देखते हैं हमारे सामने। 39 वर्ड है, इसका मतलब क्या हो जाएगा आपका? कॉम्प्लीमेंट, पूरक। आपने कॉम्प्लीमेंट्री एंगल सुने होंगे, पूरक एंगल बोलते हैं उन्हें, पूरक कोण बोलते हैं। अगर ये नाउन है तो ऐसी चीज़ जो दूसरी चीज़ को कंप्लीट कर दे उसे हम बोलते हैं कॉम्प्लीमेंट। एंड अगर ये वर्ब है तो किसी की तारीफ कर देना एक तरीके से, sorry, add to something in a way that improves, यानी कोई चीज़ अगर इंप्रूव हो रही है कुछ ऐसे ऐड करना कि वो चीज़ इंप्रूव हो जाए, तो उसे हम कॉम्प्लीमेंट बोलेंगे। अगर हम किसी की तारीफ करते हैं, आपने वर्ड सुना होगा कि उसने मुझे कॉम्प्लीमेंट किया, इसका मतलब क्या होता है? इसकी स्पेलिंग क्या हो जाएगी आपकी? इसमें बस आई आ जाएगा, ऊपर वाले में ई आता है, इसमें क्या आएगा आपका? आई आएगा। किसी की तारीफ करना, आ रिमार्क ऑफ एडमायरेशन, किसी की तारीफ करना, रिमार्क ऑफ एडमायरेशन। चलिए 40 वर्ड देखते हैं हमारे सामने। 40 word we have custom. Custom क्या होता है? कस्टम का मतलब होता है रिवाज, सामाजिक नियम या सोशल यूजेज। ऐसी कोई रिवाज समाज में बहुत चलती आ रही है उसको हम बोलते हैं कस्टम। अगर हम बात करें हैबिट की, तो हैबिट क्या होएगा? आदत, पर्सनल यूजेज, किसी की कोई पर्सनल आदत होती है उसे हम बोलते हैं हैबिट। कस्टम क्या है? सामाजिक आदत होती है, एंड हैबिट आपकी पर्सनल हो सकती है। ओके, 41st word देखिए। 41st word हमारे सामने है कंपोज। कंपोज का मतलब क्या होता है? बनाना, मेक अप the whole, किसी चीज़ को पूरा कंपोज करना, बनाना। बट कंप्राइज का मतलब क्या हो जाएगा? से बना होना, कंसिस्ट ऑफ। अगर हम बात करें कंपोज की तो आपने सुना होगा सॉन्ग जो है वो कंपोज किए जाते हैं, मतलब बनाए जाते हैं। लेकिन कंप्राइज किस लिए यूज़ करते हैं? This committee is comprise of 5 members, यानी इस कमेटी के अंदर 5 मेंबर्स हैं, यानी ये कमेटी 5 मेंबर से मिलकर बनी है, कंप्राइज।
चलिए आगे बढ़ते हैं। 42nd word हमारे सामने है करियर, CAREER, पेशा, कोर्स थ्रू लाइफ, यानी आपने कोई प्रोफेशन अपना लिया उसे हम बोलते हैं करियर। लेकिन एक वर्ड हमारे सामने है कैरियर। कैरियर क्या होता है? कैरियर आपने देखा होगा जो साइकिल के पीछे लगा होता है या फिर कोई भी सामान ढोने की गाड़ी को बोलते हैं हम कैरियर। That which carries, जो कुछ सामान कैरी करे उसे बोलते हैं हम कैरियर। 43rd बार हमारे सामने है क्रेडिबल। क्रेडिबल का मतलब क्या हो जाएगा आपका? विश्वसनीय, यानी जिस पे आप ट्रस्ट कर सकते, ओके, जिस पे आप ट्रस्ट कर सकते हैं उसे हम बोलेंगे क्रेडिबल। ओके, विश्वसनीय, बिलीवेबल। एंड क्रेडुलस क्या हो जाएगा आपका? जो आसानी से विश्वास कर ले, ऐसा इंसान जो बहुत शरीफ सा है, जो आसानी से विश्वास कर ले किसी भी चीज़ पर, उसे हम बोलते हैं credulous, too ready to believe. 44th word हमारे सामने है डिस्क्रीट, CREET आएगा इसके अंदर, सचेत ताकि किसी को व्यवहार या भाषा से चोट ना पहुंचे, यानी आप इतने केयरफुल हैं कि आपको अपनी लैंग्वेज से किसी को जो है ऑफेंस ना लगे, ना किसी को बिहेवियर, आपके बिहेवियर से किसी को कुछ प्रॉब्लम हो, तो आप इतने केयरफुल हैं तो उसके लिए वर्ड यूज़ कर सकते हैं आप डिस्क्रीट। एंड यहाँ वर्ड लिखा है आपका डिस्क्रीट, इसे भी सेम प्रोनाउंस करेंगे आप, लेकिन स्पेलिंग में डिफरेंस है, DISCRETE, यानी सेपरेट और डिस्टिंक्ट, ठीक है, इसे आप बोलेंगे सेपरेट और डिस्टिंक्ट। 45th word देखिए हमारे सामने है डिजीज। इसका मतलब क्या हो जाएगा आपका? बीमारी, एलमेंट और इलनेस। डिजीज DISEASE, बीमारी, एलमेंट और इलनेस। एंड डिसीज क्या होता है? डिजीज एंड डिसीज माने होता है मृत्यु, किसी भी इंसान की डेथ हो जाना, उसे बोलते हैं हम डिसीज। 47 वर्ड देखेंगे आप, 47 वर्ड हमारे सामने है डिसेंट। डिसेंट माने क्या होता है? सभ्य इंसान, नाइस और रिस्पेक्टेबल पर्सन, उसके लिए वर्ड यूज करते हैं हम डिसेंट। हम बोलते हैं ना वो बहुत डिसेंट पर्सन है, लेकिन डिसेंट माने क्या होता है? DESCENT, spelling check करेंगे, ढलान, डाउनवर्ड मोशन, ऐसे ढलान बनी हुई है आपकी, तो उसे बोलेंगे हम डिसेंट। एंड DISSENT, इसे भी सेम प्रोनाउंस करेंगे आप, इसे बोलते हैं मतभेद होना, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन। अगर आपके किसी से डिफरेंस ऑफ ओपिनियंस हैं, यानी आपके जो विचार अलग हैं किसी से, तो हम बोलेंगे डिसेंट, यानी आपके ओपिनियंस उससे अलग हैं। चलिए नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं। And next word we have dual, DUAL। DUAL का मतलब क्या हो जाएगा आपका? दोहरा विद टू पार्ट्स, दोहरा विद टू पार्ट्स, DUAL हो जाएगा हमारा। एंड DUEL क्या हो जाएगा आपका? DUEL हो जाएगा आपका द्वंद्व युद्ध। द्वंद्व युद्ध किसे कहते हैं? जब आप दो इंसान लड़ते हैं तलवारों से, दो लोग आपस में लड़ते हैं, उसे हम बोलते हैं द्वंद्व युद्ध। ड्यूअल माने दोहरा विद टू पार्ट्स, एंड द्वंद्व युद्ध किसे बोलेंगे? DUEL। Spelling का ध्यान रखना है आपको। 48th word हमारे सामने है डिफेस, यानी विकृत कर देना, डिसफिगर कर देना, आप बोल सकते हैं फेस बिगाड़ देना। डिफेस यानी फेस बिगाड़ देना, उसकी जो है दशा खराब कर दी, शक्ल बिगाड़ दी पूरी की पूरी। और इफेस क्या होता है, इसे याद करेंगे, सिंपल तरीका ये है, इफेस मतलब E4 आप जानते हैं इरेजर होता है, E4 eraser होता है, यानी मिटा देना, वाइप आउट, इफेस यानी मिटा देना।
अगर हम आगे बढ़ें 49th word पे, that we have deny. Deny माने खंडन करना, काफ़ी कंफ्यूजिंग पेयर है हमारे लिए ये। डिनाई माने खंडन करना, टू डिक्लेयर अनट्रू, यानी आपने बोला ये चीज़ सच नहीं है, डिनाई कर दिया आपने। लेकिन अगर इसका सिमिलर वर्ड देखें रिफ्यूट, रिफ्यूट क्या होता है? खंडन तो आप कर रहे हैं, मना कर रहे हैं कि ये गलत है, लेकिन आपने सबूत के साथ मना किया है, यानी प्रूव कर दिया कि वो चीज़ गलत है। अब देखिए डिक्लाइन क्या होता है। डिक्लाइन मतलब होता है अस्वीकार करना। किसी ने आपको जो है ऑफर किया, आपने उसे अस्वीकार कर दिया, आपने उसे मना कर दिया या उसे एक्सेप्ट नहीं किया, तो उसे बोलते हैं हम डिक्लाइन। एंड रिफ्यूज़ क्या होता है? रिफ्यूज़ माने होता है इनकार कर देना, शो अनविलिंगनेस टुवार्ड्स, किसी भी चीज़ के लिए आप इच्छा नहीं दिखाते तो उसे बोलते हैं हम रिफ्यूज़ कर देना। अगर हम लास्ट वर्ड देखें 50 पे हमारे सामने है डिफाई, उल्लंघन करना, to break the law. And defy माने क्या होता है? डिफाई, डिफाई माने क्या होता है? ईश्वर बना देना, किसी भी इंसान को ईश्वर बना देना, टू मेक समथिंग और समवन गॉड, तो उसे हम वर्ड यूज़ करते हैं डिफाई, DEIFY, ईश्वर बना देना। तो ये हमारे आज के 50 वर्ड थे। I hope आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम इसका पार्ट 2 बहुत जल्द लेके आएंगे। Thank you so much for.